नमस्ते दोस्तों, आज हम kathal ki sabji बनाएँगे। बिल्कुल देसी तरीके से बनाएँगे, वो भी चूल्हे पे बनाएँगे। सबसे पहले मसाला पीस लेते हैं। उसके लिए नमक ले लिया, लाल मिर्ची, लहसुन, जीरा, बड़ी इलायची। अब थोड़ा सा पानी डाल के पीस लेना है। हल्दी ले लिया और धनिया ले लिया है। अब इसको पीस लेना है पानी डाल के। बढ़िया सा सिलबट्टे पे मसाला पिस जाता है और बहुत टेस्टी सब्जी लगती है इस मसाले से। अब प्याज डाल देना है, प्याज को भी साथ में पीस लेते हैं। ये सब्जी खाने में बहुत टेस्टी लगती है, बिल्कुल देसी तरीके से बनाएँगे। देखिए बढ़िया सा मसाला पिस चुका है, थोड़ा सा और महीन कर लेना है। अब इसको निकाल लेना है एक प्लेट में और सिलबट्टे में जो लगा है मसाला उसमें भी पानी डाल के निकाल लेना है। अब कटहल को काट लिया था, अच्छे से धो लेना है। अब चूल्हा जला लेते हैं। अब कढ़ाई रख देना है चूल्हे पे और प्याज को भी काट लेना है। एक प्याज हमने पीस लिया, एक काट लेना है। अब सरसों का तेल डाल देना है। सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब कटहल को पहले भून लेना है, बढ़िया सा कलहार देना है, जिससे बहुत टेस्टी सब्ज़ी लगती है। ऐसे में कटहल पक भी जाता है और बढ़िया सा भुन भी जाता है। एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइएगा सब्ज़ी। देखिए बढ़िया सा भुन चुका है, थोड़ा सा कलर चेंज हो चुका है। अब इसको निकाल लेना है एक प्लेट में। जो तेल बचा उसी में थोड़ा सा जीरा डाल देना है और हींग डाल देना है। अब प्याज को भी भून लेना है, बढ़िया लाल लाल होने तक भून लेना है। प्याज भी अच्छे से भून चुका, मसाला डाल देना है और मसाले को भी अच्छे से चला के पका लेना है। अब थोड़ा सा पानी डाल देना है, जिससे मसाला अच्छे से भुन जाएगा। देखिए मसाला भुन चुका है, अब टमाटर डाल देना है। टमाटर छील के डालना है, ऐसे डालना है तो पीस के डाल सकते हैं, अगर छील के नहीं डालेंगे तो छिलका अच्छा नहीं लगता उसका। अब थोड़ा सा पानी डाल के बढ़िया सा भून लेना है मसाले को।
अब कटहल को डाल देना है और अच्छे से चला देना है। बढ़िया सा कलहार देना जिससे अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब दो मिनट के लिए ढक देना है। अब पानी डाल देना है। एक बार अच्छे से चला देना है। अब ढक के सब्जी को पका लेना है। अब आटा गूँथ लेना है। आज हम हथपोई रोटी बनाएंगे जो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। बनाना बहुत ही आसान है। सब्जी भी एक बार चला देना है। सब्जी पक चुकी है, बहुत अच्छे से नहीं गली है, इसलिए एक बार और ढक देना है। देखिए सब्जी बढ़िया सी पक के तैयार हो चुकी है, तेल ऊपर आ चुका है, बढ़िया सी गल गई है सब्जी। अब धनिया पत्ती डाल देना है। देखिए कितनी स्वादिष्ट सब्जी लग रही है। अब इसको उतार के रख लेना है और रोटी सेंक लेना है। देखिए कितनी अच्छी सब्जी बन के तैयार हुई है। और चूल्हे का बना खाना वैसे भी स्वादिष्ट लगता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनी है। अब तवा रख दिया, रोटी सेंक लेना है। एक बार आटे को अच्छे से मार लेना है, बढ़िया से चिकना कर लेना है। हथपोई रोटी बनाने के लिए बहुत टाइट आटा नहीं गूँथना है, थोड़ा सा मुलायम ही गूँथना है, तभी हाथ से बढ़ती है रोटी और बहुत मीठी रोटी लगती है चूल्हे की बनी। देखिए इस तरह से बढ़ा लेना है लोई को, बढ़िया सी गोल गोल रोटी बनती है और बहुत आसानी से बढ़ जाती है रोटी। देखिए कितनी गोल रोटी बनी है, जैसे हमने पीढ़ा में बेला उस तरह से बनी है, क्योंकि हमने बहुत रोटियां बनाई है चूल्हे पे तो बहुत अच्छे से बन जाती हैं। और बहुत अच्छे से फूलेगी भी रोटी। दूसरी रोटी ऊपर डाल देना है तवे पे और नीचे सेकते जाना है। देखिए कितनी बढ़िया रोटी फूल चुकी है। अब पलट देना है रोटी को।
देखिए रोटी सिक चुकी है और कितनी बढ़िया रोटी लग रही है। एक थाली में रखते जाना है, गर्मा गर्म खाना परस भी देना है तो बहुत अच्छा लगता है गरम गरम खाना। चूल्हे का खाना बहुत टेस्टी बनता है। ऐसे ही सारी रोटियाँ सेक लेना है। हमने चूल्हे में बहुत खाना बनाया है, इसलिए चूल्हे में बनाने में दिक्कत नहीं होती है खाना, बहुत आसानी लगती है हमको खाना बनाने में। और हाथ से रोटी पो लेना है, बहुत आसानी से बढ़ जाती है, फटाफट रोटी बन जाती है। देखिए कितनी प्यारी रोटी लग रही है। ऐसे ही सारी रोटी बना लेना है। दोस्तों, आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए रोटियाँ सेक रही हैं और उसमें घी लगा के बढ़िया सा सर्व कर देना है। हम लोग तो गांव में ऐसे ही खाना परसते थे, कोई भी कटोरी और किसी चीज़ का यूज़ नहीं करते थे, उसी थाली में सब्जी, उसी थाली में रोटी दे देते थे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है खाना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक।